Hello everyone, good afternoon. कैसे हो सब लोग? दिवाली वेकेशन एंजॉय किया? आ, सबसे पहले कैसी गई आप लोगों की एग्ज़ाम्स? I hope सब लोगों ने अपने unit test, sorry terminal test की बुक्स स्कूल में दे दी होगी। जिन्होंने नहीं दी है वो एक दो दिन में पहुंचा दे, उसके बाद टीचर्स आपकी बुक्स कलेक्ट नहीं करेंगे, ठीक है? और शायद सबने दिवाली होमवर्क भी कंप्लीट कर लिया होगा। आप अपना दिवाली होमवर्क भी हमें व्हाट्सएप पे सेंड कर देना। कैसी रही आपकी छुट्टियाँ? एंजॉय की? वेकेशन कैसा गया और दिवाली कैसी रही? खूब खूब फटाके फोड़े, नई नई मिठाइयाँ, सब कुछ किया ना? So now we are back to our work, back to studies. अभी भी हमारा स्कूल तो रीओपन नहीं हुआ है, तो हमारा स्टडीज़ हम ऐसे ही ऑनलाइन के ज़रिए ही कंटिन्यू करते हैं। आप लोग अब रेडी हो second term, second phase face करने के लिए? हमारा फर्स्ट टर्मिनल को ख़त्म हो गया, मतलब फर्स्ट टर्मिनल कोर्स है वो सेकंड टर्मिनल में नहीं आने वाला है। So we are starting from the beginning now. अब सेकंड टर्मिनल का जो भी कोर्स, जितने भी चैप्टर्स हम करेंगे वो फाइनल एग्जाम्स में आएंगे, ठीक है? लेकिन first terminal, first unit test, second unit test के सारे मार्क्स हमारे फाइनल्स में ऐड ज़रूर होंगे। Okay, I hope you understood. So all of you are, you all are ready with your books or not? So we are going to start our new chapter today in a history portion, India's Struggle for Freedom, chapter number 3. So before I start with my work, I want everybody to take out their textbook and be ready with the chapter. You have to take out the page number 26. Chalo, let's begin. Uh, हमने फर्स्ट एंड सेकंड चैप्टर में बात की। फर्स्ट चैप्टर में हमने बात की थी कि ब्रिटिशर्स, सबसे पहले Portuguese, French, Dutches, English people कैसे इंडिया में ट्रेड के पर्पस से आए थे। लेकिन ट्रेड के पर्पस के बाद ब्रिटिशर्स ने, इंग्लिश पीपल ने हमारे इंडिया के ऊपर कब्जा कर लिया है। They conquered our India, India अपने कब्जे में ले लिया था और हर जगह पे ब्रिटिश का राज हो गया था। सेकंड चैप्टर्स में हमने ये बात की थी कि किस तरह से उन लोगों, ब्रिटिशर्स ने हमारे इंडिया के ऊपर जुल्म किया है, हमारे इंडियन पीपल के साथ, हमें किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन में पार्टिसिपेट नहीं किया है। हमारी खुद की ज़मीन, हमारी खुद की प्रॉपर्टीज़ के ऊपर भी टैक्सेस हमें ब्रिटिशर्स को पे करने पड़े थे। क्या-क्या जुल्म हमारे ऊपर हुए थे वो हमने सेकंड चैप्टर में किया।
अब थर्ड चैप्टर में हम ये जानेंगे कि इंडियन पीपल ने कैसे फाइट बैक किया। बहुत 200 इयर्स तक ब्रिटिशर्स ने हमारे इंडिया के ऊपर राज किया था, लेकिन आखिर में 1947 से पहले 50 साल तक हमारे इंडिया ने बहुत फाइट किया ब्रिटिशर्स को हमारे इंडिया से निकालने के लिए। तो इसके बारे में हम ये बात करेंगे हमारे चैप्टर नंबर थ्री में, जिसका नाम है India struggle for freedom. India ने कैसे स्ट्रगल किया अपने फ्रीडम्स के लिए और एट लास्ट फिफ्टींथ अगस्त 1947 को हम सक्सेस हो गए और ब्रिटिशर्स इंडिया छोड़ के चले गए। So this all stories are over here के how we fought, Gandhi ji ने किस तरह से रोल किया, कौन कौन से फ्रीडम फाइटर्स जो आगे आए थे हमारे फ्रीडम, इंडिया के फ्रीडम के लिए, ये सारी बातें हम ये चैप्टर में जानने वाले हैं। So let's start our chapter number 3. The British rule in India was against the interest of the people of India. Many educated Indians realized the harm that was being done to their country by foreign rule. India के लोगों को ब्रिटिश रूल बिल्कुल ही पसंद था ही नहीं, वो उनके अगेंस्ट थे, पूरा ब्रिटिश रूल के हमारे इंडिया के पीपल अगेंस्ट थे। जैसे जैसे एजुकेशन बढ़ता गया, कई ऐसे रूलर्स, ऐसे एजुकेशन एजुकेटेड इंडियन सामने आए और उस उन लोगों ने जाना कि ब्रिटिशर्स हमारे इंडिया के ऊपर कैसा जुल्म कर रहे हैं, हमारे इंडिया को कैसे हार्म कर रहे हैं अपने सारे रूल्स के जरिए। The British were exploiting India and its resources by keeping the country poor and backward. Britishers कोई भी इंडिया को पढ़ने नहीं देते थे, आगे नहीं आने देते थे और इसीलिए हमारे पीपल तो पुअर रहते ही थे, साथ साथ में हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज थे वो भी पुअर और बैकवर्ड होते जा रहे थे। इतना ब्रिटिशर्स ने हमारे इंडिया को एक्सप्लॉइट, तबाह कर दिया था। This realizations gave the people of India a common interest to fight against the British rule. ये सारी बातें जब हमारे इंडिया के पीपल को समझ में आई तो उन लोगों ने ब्रिटिशर्स के सामने फाइट करने का ठान लिया कि अब तो hook hook by hook और बाय क्रुक, मतलब किसी भी हाल में अब इंडिया से हमें ब्रिटिशर्स को बाहर निकालना है। पूरे इंडिया के लोग आगे आए इसके लिए और पूरी मेहनत से उन लोगों ने ब्रिटिशर्स को बाहर निकालने का सोच लिया। The people of India thus began to unite against the British. Slowly, the feeling of unity gave rise to nationalism. This consciousness gave birth to our national movement.
इंडिया के पीपल जागरूक हो गए, धीरे धीरे उनके देशभक्ति, नेशनलिज्म मतलब देशभक्ति जाग हुई और उन लोगों वो मतलब वो लोग उठ गए, ऐसा बोल सकते हैं कि वो लोग जाग गए कि अब तो कुछ भी हो जाए, किसी भी हाल में, या तो मरना पड़े या तो कुछ भी करना पड़े, अब किसी भी हाल में हम ब्रिटिशर्स को हमारे इंडिया से बाहर निकाल के रहेंगे। इसीलिए उन लोगों ने सबसे पहला एक मूवमेंट स्टार्ट किया जिसको कहते हैं national, Indian National Congress movement. चलो कैसे था हम जानते हैं। Formation of the Indian National Congress, सबसे पहले एक यूनिटी बनी, वो यूनिटी का नाम था इंडियन नेशनल कांग्रेस। वो क्या था? The like-minded Indians had been planning to form an all India party. हर एक कंट्री के हर एक, हर एक एरिया से लोग आए और उन लोगों ने एक फॉर्मेशन मतलब एक, एक इंस्टीट्यूशन, एक पार्टी बनाई। ओके, एक पार्टी बनाई जिसको कहते हैं the Indian National Congress party. कब? In 1885 Allan Octavian Hume, a retired English civil servant, helped in the formation of the Indian National Congress. यहाँ पे एक बात देखो आप, हमारे इंडिया के पीपल तो चाहते ही थे, इसीलिए उन लोगों ने इतनी मेहनत करना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन कई ऐसे ब्रिटिशर्स भी थे जो इंडिया के सपोर्ट में थे। उसमें से एक थे एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, जो ब्रिटिशर्स इंग्लिश सिविल सर्वेंट होने के बावजूद, वो रिटायर्ड इंग्लिश सिविल सर्वेंट थे, वो होने के बावजूद उन्होंने हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी बनाने के लिए हमें हेल्प की, इंडियन के पीपल को, इंडिया के पीपल को हेल्प की। कौन, क्या नाम था उनका? Allan Octavian Hume. Some important leaders of INC. INC is a short form of Indian National Congress. Some important leaders of the INC at that time were Dadabhai Naoroji, Firoz Shah Mehta, Badruddin Tayyabji and Surendranath Banerjee. ये मेन उस टाइम के मेंबर्स थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के मेंबर्स थे। किसके साथ? एलियन ऑक्टेवियन ह्यूम, जिसने सबसे पहले हमें हेल्प की थी ये फॉर्मेशन के लिए। फॉर्मेशन मतलब वो इंस्टीट्यूट, जो पार्टी बनाने, पार्टी बनाने में हेल्प की थी। और उनके मेन मेंबर्स कौन थे? ये चार उनके उस टाइम पे सबसे मेन मेंबर्स थे, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी एंड सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो रिबेलियन स्टार्ट हो गया था, मतलब ये सबसे पहला स्टेप था ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट, ब्रिटिशर्स को बार करने के लिए। ओके, क्या स्टेप था? हमारी एक पार्टी फॉर्म हो गई थी जिसका नाम था national, Indian National Congress.
ओके, चलो, the moderates and the radicals. अब दो तरह के पीपल बाहर आए थे, एक थे मॉडरेट्स और एक थे रेडिकल्स। अब वो क्या है, मॉडरेट्स किसको कहते हैं और रेडिकल्स किसको कहते हैं, मैं बताती हूँ आपको। In the beginning, in the beginning, the INC tried to convince the British to include Indians in the administration of India. अब ब्रिटिशर्स ने क्या किया था, जो भी हमने लास्ट चैप्टर में बात की कि जो भी मेन पोस्ट होती थी, कोई भी गवर्नमेंट ऑफिस या कहीं पर भी मेन पोस्ट, पोस्ट ऑफिस थी, हमारी आर्मी ले लो या फिर कोई भी ऑफिसेज ले लो, किसी में भी मेन पोस्ट किसकी थी, ब्रिटिश लोगों की थी। और इंडियन पीपल हमेशा पीछे एज ए सोल्जर उस तरह का काम करते थे, उनको कोई मेन वर्क नहीं दिया जाता था। तो सबसे पहले, अ, आईएनसी जब फॉर्म हुई उसके बाद आईएनसी के मेंबर ने सबसे पहली बात जो ब्रिटिशर्स से की थी वो थी कि इंडियन को एडमिनिस्ट्रेशन में इंक्लूड करो। कोई भी गवर्नमेंट वर्क हो या कोई भी आर्मी हो, उसमें जैसे ब्रिटिशर्स का रोल है उसी तरह से इंडियन का रोल भी आने चाहिए। तो इंडियंस को कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन वर्क के लिए आगे लाओ, उनको उसमें इन्वॉल्व करो जो ब्रिटिशर्स नहीं करते थे। It spread public awareness about the harmful policies of the British through speeches and newspapers articles. Administration में इंक्लूड होने के बाद इंडियन पीपल को ये पता चला कि ब्रिटिशर्स किस तरह से हमारे इंडिया को हार्मफुल, कितना नुकसान पहुँचा रहे हैं। किस तरह से बताया, अपनी स्पीचेस से। जो भी एडमिनिस्ट्रेशन के मेंबर्स थे उसने अपनी स्पीचेस से, न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स देके ये बात हमें बताई कि ब्रिटिशर्स किस किस तरह से कैसी कैसी पॉलिसीज लाके हमारे ऊपर अत्याचार कर रहे हैं और हमें हार्मफुल कर रहे हैं। The leaders who supported this approach of the INC were called moderates. ये लोग जे जो आईएनसी के लिए इस सपोर्ट में आए थे और जिसने ब्रिटिशर्स के साथ बात करके कन्विंस करके ये एडमिनिस्ट्रेशन वा-, वाली बात लिखी थी, वो सारे लोग होते हैं मॉडरेट्स। जो बातों से ब्रिटिशर्स के, उसने लड़ाई झगड़ा नहीं किया था, उस पब्लिक को भी उसने अवेयर किया था अपनी बातों से, न्यूज़पेपर आर्टिकल से, कोई झगड़ा कुछ नहीं था। तो ये लोग थे मॉडरेट्स, ओके, जिसने ब्रिटिशर्स को अपनी बातों से कन्विंस करने की कोशिश की थी। अब हम बात करते हैं रेडिकल्स की। However, by nine, 1890s, within the Congress, uh, uh, sorry, uh, within the Congress, there arose a belief that stronger methods to, of protest, such as boycotts, were necessary to challenge the authority of the British government.
उसी टाइम पे एक एटीन नाइनटीज में आ, कुछ ऐसे मेंबर्स ऐसा मानते थे कि सिर्फ बातों कर, बातें करने से हम ब्रिटिशर्स को ब्रिटिशर्स के सामने जीत नहीं पाएंगे, तो हमें ब्रिटिशर्स के सामने प्रोटेस्ट करना पड़ेगा। प्रोटेस्ट करना मतलब उसके अगेंस्ट जाना पड़ेगा। ओके, हमें चीजों को बॉयकॉट करना पड़ेगा। गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट की अथॉरिटी को हमें बॉयकॉट करना पड़ेगा। अब बॉयकॉट का मतलब है किसी भी चीज के लिए ना कहना। ओके, कुछ भी चीज ना कहना, ब्रिटिशर्स के रूल्स फॉलो नहीं करना, उनकी चीजें यूज नहीं करना, उनकी बातें नहीं मानना, उसको हम कहते हैं बॉयकॉट्स। तो कई ऐसे लीडर्स ऐसे मानते थे कि बातों से नहीं, हम बॉयकॉट्स करके, प्रोटेस्ट करके हम ये इंडिपेंडेंस हासिल कर सकते थे। कौन से वो लीडर्स थे? Leaders such as Lala Lajpat Rai, Bal Gangadhar Tilak and Bipin Chandra Pal supported this approach. They were known as radicals. ऐसे जो लोग थे जो प्रोटेस्ट में और बॉयकॉट्स में मानते थे बातों से ज्यादा, और वो दूसरे को भी कहते कि हम बॉयकॉट्स, हम फॉरेन चीजों को, ब्रिटिश की आइटम्स को, उनकी बातों को बॉयकॉट करें तो ही कुछ बात बन सकती थी। ऐसे लीडर्स थे Lala Lajpat Rai, Bal Gangadhar Tilak and Bipin Chandra supported this approach. तो ये सारे लोग कहलाते थे रेडिकल्स। I hope आपको जो मैंने स्टार्टिंग किया है चैप्टर का वो कॉन्सेप्ट पहले तो समझ में आ गया था कि पहले तो सबसे पहले ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जाने के लिए जो एजुकेटेड पीपल थे वो सामने आए, उसने अपनी एक पार्टी बनाई तो national sorry the Indian National Congress, उसमें भी दो मॉडरेट्स एंड रेडिकल्स आए, जिस तरह से किस तरह से अप्रोच किया, किस तरह से बॉयकॉट्स किया, ये इतनी बात आपको I hope clearly समझ में आ गई होंगी। अगर इतने पॉइंट में अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप मुझे, you know how you have to ask me, I don't have to tell you, but if you don't understand ये चैप्टर, ये वीडियो को वापस एक बार देखना, फिर भी ना समझ में आए तो आप मुझे पूछ लेना, ठीक है। चलो, I catch you again in the next period. Till then take care, bye bye.